हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम जानेंगे न्यूटन्स के थर्ड लॉ के बारे में। न्यूटन्स का थर्ड लॉ कहता है every action has equal and opposite reaction. तो यहाँ पर एक्शन और reaction दोनों इक्वल होते हैं। अब ये एक्शन और reaction क्या होता है? एक्शन का मतलब कि मान लो आप किसी वॉल पर फोर्स लगा रहे हो, तो ये आपके द्वारा फोर्स लगाया गया है, इसलिए इसको हम एक्शन कह देते हैं। तो जब आप किसी दीवार पर फोर्स लगाते हो तो दीवार आगे की तरफ तो जाती नहीं है, इसका मतलब आप भी उसके साथ आगे की तरफ नहीं जा रहे, और अगर आगे की तरफ नहीं जा रहे तो दीवार ने भी आपको होल्ड किया हुआ है, इसका मतलब कि दीवार भी आप पर एक अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है, जिसको हम reaction कह देते हैं। जितना ज़्यादा आप फोर्स लगाओगे उतना ही, जितना ज़्यादा एक्शन करोगे उतना ही यहाँ पर reaction भी आता है। अब इसको एक और एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हैं हम। यहाँ पर एक बुक है जो कि एक टेबल पर रखी हुई है। तो जो बुक है जो टेबल पर रखी हुई है वो क्या करेगी, अपने वेट की वजह से टेबल पर एक्शन देगी, जो कि वेट ऑफ द बुक है। तो टेबल पर बुक के द्वारा एक एक्शन लगाया गया है या फोर्स लगाया गया है जो कि वेट ऑफ द बुक के बराबर है। अब जब टेबल पर रखी हुई है तो बुक ऐसे तो है नहीं कि नीचे की तरफ चली गई है, इसका मतलब यहाँ पर टेबल भी बुक पर एक फोर्स लगा रही होगी जिसको हम कह देते हैं reaction. Reaction. और यहाँ पर एक्शन और reaction दोनों इक्वल होते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि action is equal to reaction. अब इसको थोड़ा और क्लियर करने के लिए हम animation की छोटी सी हेल्प ले सकते हैं। तो इस animation पर दो स्प्रिंग हमारे पास और इनको हुक से अटैच किया हुआ है। अगर एक्शन और reaction पॉसिबल नहीं होता तो उस कंडीशन में क्या होता है, अगर मैं लेफ्ट की स्प्रिंग को खींच रहा हूँ तो लेफ्ट वाली रीडिंग आती है, और अगर राइट की स्प्रिंग को खींच रहा हूँ तो राइट वाली रीडिंग आती है। लेकिन ऐसा नहीं होता है। अगर मैं लेफ्ट वाली स्प्रिंग को भी खींचता हूँ, ये वाली लेफ्ट है, तो अगर मैं इसको भी खींचता हूँ तो इस तरीके से अगर खींचता हूँ तो राइट में भी रीडिंग आती है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर थ्री न्यूटन से इस वाली स्प्रिंग को खींचा है, तो थ्री न्यूटन यहाँ पर राइट हैंड की तरफ भी स्प्रिंग खींच गई है। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर अगर मैं थ्री न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूँ तो थ्री न्यूटन का फोर्स इस पर भी जनरेट हो रहा है। तो अगर मैं इसको थ्री न्यूटन से खींच रहा हूँ तो थ्री न्यूटन से ये reaction भी दे रहा है। हो सकता है आप राइट हैंड वाली स्प्रिंग को ज्यादा खींचना चाहते हो, तो ये मान लो राइट हैंड की स्प्रिंग को मैं फोर न्यूटन से खींचता हूँ तो लेफ्ट हैंड की स्प्रिंग पर भी फोर न्यूटन का फोर्स लग रहा है। इसका मतलब कि लेफ्ट हैंड भी उसको फोर न्यूटन के फोर्स से बैलेंस कर रहा है। तो यही है एक्शन और reaction का कंसेप्ट जो कि न्यूटन थर्ड लॉ बताता है।